आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Yemen rebels marib तक चले गए हैं। देखो यार, खतरनाक होता जा रहा है, मतलब दुनिया के समीकरण बहुत तेजी से बदल रहे हैं, पता नहीं कहां जाके रुकेंगे। सब्सक्राइब ही नहीं कर रहे हो चैनल को, एक बार करो फिर बोलोगे मजा आया, और ये मजा मैं सबको देना चाहता हूं। <laughs> तो सब्सक्राइब करो यार, 60 टू 70% लोग सब्सक्राइब नहीं करते, ऐसा क्या गुनाह कर दिया हम लोगों ने। तो प्लीज नोटिफिकेशन बेल दबाओ और, अ, मतलब ये बेल दबाओ, नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। और इंस्टा पे मुझे अभी इसी वक्त जाके फॉलो करो, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में सबके लिंक दिए हैं। 17,800 के करीब टेलीग्राम पे हमारे सब्सक्राइबर हैं, यहाँ पे आपको pdf मिल जाएगी। आज से हमारी वेबसाइट चालू हो जाएगी। ये बीबीसी का मैप है। तो सबसे पहले तो आप समझिए सिविल वॉर। वैसे मैंने कई बार, अ, सिविल वॉर के बारे में बताया है, अ, yemen की प्रॉब्लम के बारे में बताया। देखिए, अ, आप लोग, कुछ लोग बोलते हैं सर आप टॉपिक से डाइवर्ट हो जाते हो, आप ये बताने लगते हो, आप अनाउंसमेंट करने लगते हो। मैं इसलिए बोलता हूँ ना, वरना मैसेज और कमेंट बॉक्स में बोलते हैं सर इस पे भी लेक्चर ले लीजिए, तो बेटर है कि आपको बता दूं तो आप वो जाके देख ले। तो देखो, येमेनी सिविल वॉर जो है वो 2014 में शुरू हुआ था और अभी तक ये चल रहा है। हालत बहुत खराब है। येमेनी सिविल वॉर क्यों शुरू हुआ था? अरब स्प्रिंग की वजह से। अरब स्प्रिंग, जितने भी ये आप देख रहे हो अरब मुल्क, ये अपनी सत्ता चलाते हैं बहुत, आज से नहीं बहुत टाइम से, दशकों से इनकी सत्ता चल रही है। राजा महाराजा हैं, इन्हीं का ही रूल है। अब लोगों ने, तुनिशिया से शुरू हुआ था ये, जब, अ, दोपहर 11:30 बजे एक सब्जी वाले ने आग लगा ली, अपने ऊपर तेज छिड़क के आग निकाल लगा ली, क्योंकि पुलिस उससे रिश्वत मांगती थी। वो छोटी सी चिंगारी ऐसी आग बनी, तुनिशिया में सबसे पहले रेवोल्यूशन हुआ, रातों रात डेमोक्रेसी आ गई और पूरे अरब मुल्कों में फैल गया ये। जितनी भी सत्ताधारी लोग थे, इतने टाइम से सत्ता पकड़े हुए थे, एक एक करके इनकी सत्ता हिलने लगी। कई जगह डेमो, कई जगह तो डेमोक्रेसी आ गई, मतलब हर जगह नहीं, कुछ जगह मिलिट्री का साथ शासन हो गया और कुछ जगह सिविल वॉर हो गए। अब इसके चपेट में आ गए yemen. ठीक है, yemen में भी दोस्तों यही हालात है बहुत टाइम से। देखिए yemen जो है वो अरब मुल्कों में आता है, saudi arabia के नीचे आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक आप देख रहे हैं गल्फ कंट्रीज है, गल्फ कंट्री में से एक है, बहुत ज्यादा समुद्र का सीधा एक्सेस है। तो दोस्तों हुआ क्या कि 2014 से शुरू हो गया, मंसूर हादी की जो यमनी सरकार थी और houthi rebels, इन दोनों के बीच में वॉर शुरू हो गया। ठीक है, और अभी तक ये चल रहा है, रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये जो नीले में है ये हूतीस कंट्रोल कर रहे हैं। 2015, अच्छा हूतीस जो है वो शिया है, शिया और सुन्नी में बहुत टाइम से झगड़ा चल रहा है। saudi arabia जो है वो सुन्नी है, yemen में भी सुन्नी गवर्नमेंट थी, तो जाहिर सी बात है सऊदी जो है वो yemen सरकार को, सऊदी लेड कोलिशन है, बहुत सारे देश जो हैं वो इस समय yemen सरकार को बचाने में लगी हुई हैं, और हूती जो है वो शिया है। अब भाई ईरान डेफिनेटली यहां पे हूतीस को सपोर्ट करेगा।
तो इधर ईरान हूतीस को सपोर्ट कर रहा है, saudi Arabia Yemen led government को सपोर्ट कर रही है। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है। प्रॉब्लम इसलिए बहुत ज्यादा है क्योंकि ये युद्ध रुकने का नाम नहीं ले रहा है और हूती rebels ने आप देख सकते हैं पूरे नॉर्थ यमन को अपने कब्जे में ले लिया है। और अब दोस्तों ये जो marib है ना, मतलब ये वाली यमनी गवर्नमेंट फोर्सेस, ये वाला जो एरिया है ये इनके पास था, और बाकी रेड में कॉन्फ्लिक्टिंग जोन है। कॉन्फ्लिक्टिंग, कॉन्फ्लिक्ट जोन में भी हूती फोर्सेस का पलड़ा भारी है। ये आपको जो ग्रीन में दिख रहा है ये यूएई बैक्ड एसटीसी फोर्स है, और ये जो आपको ये नीले में दिख रहा है तो एंटी हूती फोर्सेस है जो अपोज्ड टू द गवर्नमेंट है, यानी कि ना ही हूती के साथ और ना ही आ, सरकार के साथ। अब आप ये देखिए कि इसमें सरकार बची ही कहां, यमन सरकार के पास तो कुछ है ही नहीं ना। ये छोटा सा रीजन है इनके पास, ये ईस्टर्न साइड वाला। अब यहां पे भी हूती फोर्सेस जो है, मतलब ये जो houthi rebels है ये बढ़ते जा रहे हैं। और ताजा खबर यह है कि इन्होंने marib पे भी कब्जा कर लिया है। ऐसे हालात हैं। तो दोस्तों खबर यह है कि यमन में जो houthi rebels हैं उन्होंने सरकार को बहुत ही तगड़ा झटका दिया और marib सिटी में, अच्छा मैंने मेहराब बोल दिया था, marib है, marib सिटी में वो घुस गए हैं। बहुत हेवी कैजुअलिटी हुई है, पैंसठ से ज्यादा लोग दोस्तों मारे गए हैं। rebels ने कसारा बैटलफील्ड में पूरा कंट्रोल ले लिया और वेस्टर्न फ्रंट लाइंस पे चले गए। एयर स्ट्राइक्स हुई, सऊदी ने बम बरसाए, कोई भी फर्क नहीं हुआ। दोस्तों ये अच्छी बात नहीं है क्योंकि हूती एडवांस करते जा रहे हैं। सऊदी का बॉर्डर लगता है यमन से, तो उनके लिए भी बहुत ज्यादा खतरनाक है। जो marib है और सराउंडिंग ऑयल फील्ड्स है, marib के पास ऑयल फील्ड्स हैं जिन पे सरकार का कब्जा है। अब अगर ये marib पे चले गए दैट मींस कि इनके पास सरकार के इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज आ जाएंगे। वैसे ही rebel जो है वो कैपिटल सना को कंट्रोल करते हैं। अब दोस्तों इतनी तगड़ी लड़ाई हुई है, पैंसठ लोग मारे गए हैं, छब्बीस लॉयलिस्ट जो सरकार के साथ हैं वो खत्म है इसमें से। हालांकि हूतीस को कितना लॉस हुआ है वो भी मारे गए हैं, लेकिन वो अपने लॉसेस को बताती नहीं है। बहुत बढ़िया स्ट्रैटेजी है इन लोगों की, बहुत जबरदस्त। अगर ये लोग बता देंगे तो इनका मोराल नहीं डाउन हो जाएगा, तो कुछ नहीं बोलते, एकदम शांत रहते हैं। अब आप देख सकते हैं कि कसारा फ्रंट को ऑलरेडी हूतीज ने कंट्रोल ले लिया था यहां पे, और छह किलोमीटर है बेसिकली marib से, और एक इंपॉर्टेंट पॉपुलेशन सेंटर है। अब ये आगे बढ़ते जा रहे हैं, ये आगे बढ़ते जा रहे हैं। आलमील की जो लेकिन माउंटेन है वो एक बैरियर है टू द rebels, तो अभी आगे बढ़ना थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन marib पे तो इन्होंने कब्जा कर लिया है। अब ये बहुत बड़ा ब्लो है दोस्तों सरकार के लिए, क्योंकि यहां से ये सेंटर था एक तरीके से सरकार का, जहां से चीजों को कंट्रोल किया जाता था, लेकिन अब rebels ने इसको कैप्चर कर लिया और ये बहुत बहुत बड़ा लॉस है। मुझे नहीं लगता दोस्तों, मेरा पर्सनल मानना यह है कि अब इनकी सरकार जो है, yemen सरकार जो है, वो चल पाएगी। देखिए सिंपल सी बात यह है कि सऊदी की आर्मी बहुत वीक है। सऊदी का कोलिशन है, ऐसी बात नहीं है। सऊदी अपनी पूरी कोशिश कर रहा है कि yemen सरकार को सपोर्ट दें और मतलब चीजों को ठीक किया जाए, लेकिन दोस्तों सऊदी लेड कोलिशन में ना कुछ खास है नहीं यहाँ पे, ठीक है। सऊदी लेड, सऊदी जो है वो पहली बात उसकी आर्मी इतनी ज्यादा ताकतवर नहीं है, और जब इसकी आर्मी इतनी ज्यादा ताकतवर नहीं है तो फिर इतना कुछ खास मिलने वाला नहीं है, ठीक है। सऊदी के सऊदी लेड कोलिशन में सऊदी अरेबिया आता है, यूएई आता है, सेनेगल आता है, मोरक्को आता है, लेकिन सऊदी की आर्मी इसीलिए तो बड़ी बेइज्जती हुई है। बहुत लोग कहते हैं कि इनकी आर्मी है ही कहां। देखिए सऊदी ने कभी स्ट्रांग आर्मी बनाई नहीं, वो बनाना भी नहीं चाहते, क्योंकि उनको पता है जिस दिन वो स्ट्रांग आर्मी बनाएंगे अगले दिन हमारा तख्ता पलट हो जाएगा। तो ये एक, और यहां पे हुतीस को ईरान सपोर्ट कर रहा है और ईरान की आर्मी बहुत तगड़ी है, ठीक है, ईरान की आर्मी बहुत ही तगड़ी है और हुतीस भी बहुत तगड़े हैं। तो यहां पे एक्सपेंशन तो होगा ही ना, रिजल्ट आपके सामने है, बहुत मुश्किल है इनका टिक पाना, बट देखेंगे क्या होता है। वैसे तो मिलिटेंट्स के हाथ में कुछ भी गया तो it is very very bad. Observers यही कहते हैं कि हुतीस जो हैं, दे आर, मतलब they are on the intent to capture the city. और अब होगा क्या, अमेरिका बोल रहा है कि पीस टॉक करो, लेकिन ये देखिए खूब बड़ा एरिया अपने कब्जे में लेंगे ये, और उसके बाद दोनों को टेबल पे बैठाया जाएगा, इधर हुतीस बैठेंगे, इधर येमेनीज बैठेंगे, येमेनी सरकार, और फिर दोनों में नेगोशिएट किया जाएगा। तो हुतीस के बाद जितना बड़ा एरिया होगा उतना इनके लिए अच्छा। आप देखिए एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस तो है ही, अभी तक करोड़ों करोड़ों लोग जो है वो मारे जा चुके हैं, लाखों लाखों लोग मारे जा चुके हैं। अभी तक एक लाख से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं yemen में, इसमें से बारह हजार तो अकेले सिविलियंस हैं, पचासी हजार वॉर की वजह से, जो फेमाइन होता है, जो डिजीज होता है, उसकी वजह से मारे गए हैं। सिविलियंस की हालत दोस्तों यहां पे बहुत खराब है। युद्ध के बीच में सिविलियंस की हालत कैसी होगी आप समझ ही सकते हैं। कितने लोग डिस्प्लेस हो चुके हैं, एक सौ चालीस से ज्यादा कैंप्स बनाए गए हैं बेसिक शेल्टर्स देने के लिए, लेकिन उसमें भी कुछ खास मिल नहीं रहा है। बीस लाख से ज्यादा जो हैं दे आर एक्चुअली डिस्प्लेस्ड. तो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हो गई है और ये और होती जाएगी अगर कुछ नहीं किया गया। मेरे ख्याल में अमेरिका को दखल देना चाहिए वरना और प्रॉब्लम हो जाएगी। अमेरिका दखल देगा क्योंकि देखिए सऊदी जो है वो येमेनी गवर्नमेंट को सपोर्ट करता है और अमेरिका सऊदी को सपोर्ट करता है। और चार फरवरी दो हज़ार इक्कीस को बाइडन ने यह बोल दिया, पिछले महीने बाइडन ने यह साफ साफ बोला हम सऊदी कोलिशन को सपोर्ट नहीं देंगे।
We will not give support to Saudi coalition. तो ये यमनी सरकार के लिए और बुरी खबर है। हालांकि अभी ऑफिशियल अनाउंसमेंट होना है इसका। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। इधर से Siddhant Agnihotri साइनिंग ऑफ। अच्छा, बस यही एक आपको अनाउंसमेंट देनी है कि देखिए अब हमने रिक्रूटमेंट शुरू कर दिया है और अब धीमे धीमे हम रिक्रूटमेंट निकालते रहेंगे। तो आई होप आपने, आपकी बहुत सारे एप्लीकेशंस आई है। Thank you so much for tremendous response. हम अभी शॉर्टलिस्ट कर रहे हैं और उसके बाद फिर हम आपको रिस्पॉन्ड करेंगे। कुछ लोगों को हमने दोबारा मेल भेजी है और बहुत सारी चीजें हैं, कोर्सेज बनाना है। फिलहाल ये टेलीग्राम चैनल है और आज से हमारी वेबसाइट चालू हो जाएगी। 18,000 टेलीग्राम पे सब्सक्राइबर हो गए हैं। अभी मैंने शायद 17,900 थे, अब 18,000 हो गए होंगे। और चैनल को यार देखो सब्सक्राइब जरूर करो। देखो यार आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, 60% लोग सब्सक्राइब ही नहीं कर रहे, ऐसा मत करो। जून तक 1 मिलियन करने हैं, रुके रहो, आपको बहुत मजा आएगी। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। अब फाइनल खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.